Invalid input का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। इनवैलिड का मतलब होता है जो वैलिड नहीं हो या जो सही न हो या जो मान्य नहीं हो। और इनपुट मतलब जो कोई भी चीज़ हम किसी चीज़ के अंदर डाल रहे हैं उसको इनपुट कहा जाता है। यानी कि ये इनपुट जो है किसी तरीके की इंफॉर्मेशन भी हो सकती है, यानी कि कहीं आप लॉगिन आईडी पासवर्ड वगैरह डाल रहे हैं तो वो भी हो सकता है, या मान लीजिए किसी डिवाइस पर, मान लीजिए आप किसी लैपटॉप से और कोई मॉनिटर कनेक्ट कर रहे हैं तो मॉनिटर में आप लैपटॉप से आउटपुट निकालकर मॉनिटर को इनपुट दे रहे हैं, तो वो इनपुट जो है वो वैलिड नहीं हो तो उसके लिए भी ऐसा कहा जा सकता है कि जो इनपुट है वो वैलिड नहीं है, इनवैलिड है। तो जो भी आप चीज़ डाल रहे हैं उसको एक बार चेक करके दोबारा डालिए, उसके बाद आपका ये जो है हो सकता है प्रोसेस हो जाए। उसके बाद भी नहीं होता है तो आप संबंधित कस्टमर केयर से संपर्क कर सकते हैं, वहाँ से आपको जानकारी मिल जाएगी।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।